और अब हम बात करते हैं हमारे हेयर के शैम्पूज के लिए। शैम्पू जब हम बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, बहुत सारे लोग अपने बालों को साबुन से भी धो लेते हैं, बहुत सारे लोग जो भी शावर जेल होता है उससे अपने बालों को धो लेते हैं, बट हमेशा ये याद रखें कि शैम्पू ही हमारे लिए ज़रूरी है अपने बालों को साफ रखने के लिए। शैम्पू का काम जेंटली यानी आराम से हमारे हल्के हल्के से हमारी स्कैल्प को क्लीन करना और हमारे ओवरऑल बालों को क्लीन करने का काम करता है, जिससे हमारे स्कैल्प में कोई भी डर्ट, कोई भी गंदगी अगर थोड़ी बहुत बिल्डअप हो रही है, जमा हो रही है, तो उसको ये हल्का हल्के से रिमूव करता है बिना हमारे स्कैल्प को ड्राई किए, राइट। हमारे स्कैल्प के भी पीएच लेवल को, हमारे बालों के भी पीएच लेवल को अच्छा रखने के लिए शैम्पू का इस्तेमाल हमें जरूर करना चाहिए। साथ ही जैसे हमने आपको पहले भी बहुत सारी ट्रेनिंग्स में बताया कि हमारी त्वचा पे ऑयल ग्लैंड्स होते हैं, ऑयल जो हमारी त्वचा पे ऑयल छोड़ने का काम करते हैं, जिससे हमारी त्वचा नेचुरल यानी प्राकृतिक तरीके से भी हमारी त्वचा हमेशा मॉइस्चराइज्ड रहे उन ऑयल ग्लैंड्स की मदद से, जिससे हमारा जो सीबम है, यानी जो सीबम यानी ऑयल जो हमारी स्कैल्प पे या हमारी त्वचा पे सिक्रीट होता रहता है, उससे एक मॉइस्चर हमारी स्कैल्प को भी मिलता है और हमारे बालों को भी मिलता है। तो शैम्पू उस ऑयल को भी बरकरार रखने में मदद करता है, लेकिन साथ ही साथ आपके स्कैल्प को अगर एक्स्ट्रा ओवर जबर बहुत ज्यादा अगर ऑयल जरूरत से ज्यादा भी अगर सिक्रीट हो रहा है तो उसको भी वो क्लीन करने में मदद करता है, जिससे आपके बालों की ओवरऑल हेल्थ अच्छी रहे। जब हम बेनिफिट्स की बात करते हैं, खास तौर से हमारे hair fall control shampoo की, तो उसमें आपको मिलता है आर्गन ऑयल, जो हमारे बालों को सन से अगर कुछ सूरज से कोई डैमेज अगर होता है तो उससे भी रिपेयर करने का काम करता है। और साथ ही जब हम hair fall control shampoo की बात करते हैं तो जो हमारा शिनॉल का hairfallcontrol shampoo है उसमें आपको मिलता है argan oil and wheat protein, जो आपके बालों को बहुत अच्छे से जेंटली क्लीन करने में काम आता है। साथ ही आपके बालों की जो इलास्टिसिटी है उसको भी अच्छा बनाने में मदद करता है। अब जब हम बालों की इलास्टिसिटी की बात करते हैं, आप ऐसे समझ लीजिए, हमें कैसे पता चलेगा कि एक बाल, किसी के जो बाल हैं वो बहुत हेल्दी है। जैसे आप देखते हो इलास्टिक, हमारे आ, हम सब इलास्टिक को जानते हैं, राइट। इलास्टिक को हम क्या करते हैं, जब हम ऐसे खींचते हैं और जब उसको छोड़ते हैं ना तो वो वापस अपनी जगह पे आ जाती है, राइट। उसको स्ट्रेच करते हैं और जब छोड़ते हैं तो वो वापस अपनी जगह पे आ जाती है। ठीक उसी प्रकार हमारे जो बाल हैं उनकी भी इलास्टिसिटी होती है। आप अगर एक भी बालों का, एक भी बाल का स्ट्रैंड अगर आप तोड़ोगे और उसको आप इस तरीके से बस खींच के देखो और जैसे आप उसको छोड़ोगे अगर वो बाल अपनी जगह पे वापस अपने शेप, अपने आकार में वापस आ जाता है तो वहां से आपको पता चल जाएगा कि आपके बाल की इलास्टिसिटी अच्छी है।
अगर उसमें थोड़ा सा भी स्ट्रेच वाला एक मार्क आ गया तो इसका मतलब कि वो ओके ओके इलास्टिसिटी वाला है। लेकिन अगर आपने अपना बाल खींचा और खींचते खींचते एकदम से आपका बाल तुरंत की तुरंत टूट गया, तो वहां पर आपको पता चल जाएगा कि आपका बाल बहुत कमजोर है। और इसीलिए ओवरऑल हमें अपने बालों को इलास्टिसिटी अच्छी रखने के लिए अच्छे क्वालिटी के हमें ऐसे हेयर प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना है जिससे उनकी इलास्टिसिटी बहुत अच्छी रहे। जब हम इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं, अगेन आपको इसमें आर्गन ऑयल, व्हीट प्रोटीन, इस तरीके के की ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं जिनसे आपके बालों में एक प्रकार का शाइन आता है, एक चमक आती है, साथ ही आपके बाल बिल्कुल भी रूखे नहीं लगते एंड आपके बालों में एक ओवरऑल जो इलास्टिसिटी है वो भी बहुत अच्छी बरकरार रहती है।